हेलो नमस्कार कैसे हैं आप सभी मैं आज आपके लिए फिर से बहुत अच्छी वीडियो लाई हूँ आज मैं आपको सब्सक्राइब करने के लिए तो बिलकुल नहीं बोलू मैं क्योंकि मुझे मालूम है आज की मेरी वीडियो बहुत खास और बहुत अच्छी है तो आप प्रामियों को देखा होगा जो उनका काम क्या होता है सर्फ टोंट मारना लोगों का दिल तोड़ना ऐसे चुबने चुबने वाली बाते बोलना तो ऐसे लोगों का मैंने इलाज जोंगा है तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों से भी शेयर करूं फिर आप मुझे बत कि ढूंड़ते रहते हैं चारों तरफ कोई मिल जाए इसमें टॉंट मार सकें आपको भी ऐसे लोग मिल जाएंगे गली में, मौले में, पास में, पड़ोस में, दोस्तों में, फ्रेंड्स में, रिष्टेदारों में, रिलेटिब्स में, कहीं में मिल जाएंगे लिए इनकी पहँचान कोई खास नहीं है, इनकी बहň में और पहँचान बताओ, ऑर मेरी नजर में तो मैंने जो उपादी दी य हो एक सांप की दी है क्योंकि सांप का क्या है? डसना की ही हो जहर केफी जयाज़ाों लूद ही रहते हैं, उसका तो ये एक बार अटम को मारते आदमी खतम कहानी। ये तो डंको मारते ही रहते हैं जहर-उगते ही रहते हैं खतम भी रहता है इंका जहर पतानी कितना भणा हुआ है। तो इनको देखके न मुझे मिस्टर बीन ने एक बार अपने इंटर्व्यू में कहा था मुझे इनकी बात याद आ गई कि दुखी होना न सिर्फ समय की बरबाद ही है तो मुस्कुराने का न कारण ढूंडो और पता नहीं लोग क्यों भूल जाते हैं कि एहमकार और अकड दो अगर आपको अपनी लाइफ खराब करनी है तो यह ठीक है बने रहा हो पुड़ो इनसान और वो सिर्फ आपको कुछी पल की खुशी देगी ज्यादा टाइम के लिए तो वो भी आपको खुश नहीं रख सकती अपनी तो लाइफ का मेरी लाइफ का तो बस एक ही फंडा है वो यह है मुझे चाहिए लाइफ में शान्ती और हमारी लाइफ में शान्ति आने तो बहुत है थो यह फायदा है से मॉटिवेशनल वीडियू बनाने का फिर तो मैं आपने रिव्यूद करों नहीं कैसे हैंडल करते हो नहीं जीजों जो मिरी लाइफ में होती है मैं क्या कर आपको भी, आपको भी करना ही, अपने फेस पे प्याजिस आती से स्माइल लानी है और वड़े दिल में अपने सुकून से कहना है, पागला साला, इसको तो काम ही ली है मनमें बोलके हमां से पहले फोर्सत में कट लो का मतलब यह निकल लो हां से उससे, दूर हो जाओ बातों पर रिप्लाई देने बैठ कई तो मुझे नहीं लगता कूरे दिन निकल जाएगा मेरा 24 गंटा और स्ट्रेस जाता पड़ जाएगा बीपी लोग बीपी हाई यह साड़ी प्रॉब्लम्स होने लगेंगी और ना मेरे पास इतना टाइम रहता कि मैं इनकी सोचू क्यों बादा एनर्जी हमारी खाती है और एस एनर्जी की हमें फ्यूचर में जरुत पढ़ने वाली है क्योंकि जैसे जैसे हमारी एस गिरती जाती है हमें एनर्जी की बहुत जादा रिक्वार्मेंट पढ़ती है और जब हमारे पास एनर्जी नहीं रहेगी तो शरीर में बीमार कुछ लोग उनको ज़्यादा हाइपर करे रखते हैं पूरे दिन माइंडे स्ट्रेस रहता है तो इससे क्या है उनकी एनरजी लेवर डाउन होता रहता है कहने वाले का भी और जिसको आउन सुना रहे होते हैं उसका भी तो इन सब का एक ही तोड़े वस मस मन में बोलो प्यार प्रोकार टंस बाते करते हैं तोट माटे हैं अगर हम उनका एक ही रिप्लाइ आता है भाई मेरी तो जवान फिसल गई ठीक है भाई खुद को बेवकूप बनाने की सला दे रहा है यह बोल के खुद अपना वो करना चाहरा है कि मेरी तो जवान फिसल गई खुद को खुद की दिल को तसल्ली दे रहा है यह पता क्यों होता है आपको बता दूं कि लाइफ का सबसे बड़ा कड़वा सच्च है कि जवान कभी तो अगर कोई इंसान तो बोल रहा है तो शीज और हमेशे बोलते रहे हैं और बहुता है कि ब्लते जवान फिसल गई यह मेरी आयह बरते हैं वो हमेशा यह बोलते रहते हैं जब वक्त पर जोट का जब दब़ा ज़ादा बढ़जाए तो बस तो मसकुरा कर भी उस वक्त पर मात दे सकते उस बुरे वक्त को वक्त झोड़े मुसकुरा कर तो मेरे तो मुस्कुरी ज़िती रहती है और मुझे मेरे पास इतना टाइम ही होता कि मैं उनकी बखवास का रिपलाई कर सकूँ मैंने तो यह फॉर्मूला अपना लिया है आप भी ट्राय करके देखना रियली बतायो वह सुकून मिलता है लोग बोलते हैं आप तो इसलिए सुन ले तो आप में पेशेंस हैं दूसरों की बाते से सुलें तो आप में पेशेंस हैं या फिर आप डर्बते हों बोलने से मैं ना तो मैं कायारू ना मैं डर्बोग। पेशेंस लेवल मेरा अच्छा हुए हैं मुझे पीछे से मिला है धरवालों से ही देई ना ही हुए और मैं आपको बता दू क्याएबर सामने वाले पे मेरी चुपी इतनी जादा भारी पढ़ जाती है और मेरे संसकार इतने उन पर भारी पढ़ जाते हैं मुझे चुप रहने पर मिल जाता रहता अगर आपको भी लाइफ में सक्सेस होना है तो प्लीज इन चोटी चोटी चीजों पर रियक्त करना बेकुल बंद कर दो चाहे वह घर में हो, चोटी बाते हैं या पहार हो, ऑफिस में हो, आपकी कलीक्स کے साथ हो, फ्रेंग्स के साथ हो, रिलेटिव्स के साथ हो, जिसके भी शाथ आपके यह चोटे-चोटे इसूज हो on पर नॉर्बल रेक्त करना स्टार्ट कर दो क्योंकि जितना आप उनको बोलोगे वो बढ़ते चले जाएंगे क्योंकि ऐसे लोग आपको कहीं ना कहीं हर जगे मिली जाते हैं आप कितना भी इनको आवड करने की कोशिश कर लो यह आप में घुसी जाएंगे जबर जस्ति आप उसे उने घुसाना भी नहीं चाहोगे तब भी आपके बीच में वह जबर जस्ति घुसेंगे लाइफ में आपको सुखोन चाहिए तो ऐसे लोगों का बाइकॉट करो दूर रहो ऐसे लोगों से मिल भी जाते हैं सामना हो भी जाता को उनकी बखवास सुनों स्माइल करो मन में बोलो सा पागल साला चाहिए इसका तो यह चलता रहता है निकल लो मां से पाइली पूर्षत में निकाल वह हो जाएगा उसके अंदर का कीड़ा जाग दाएगा रहता है तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगी वह आप मुझे कमेंड बोक्स में जरूर बताएंगे तहने बाद